Hello students, today we are making a second video on the lesson, the last lesson. Means हमने अर्लियर एक वीडियो अपलोड की थी इसकी और अब ये उसी से रिलेटेड सेकंड वीडियो है। The last lesson जो चैप्टर है आपका, ये अल्फोंसे डॉडेट ने लिखा है और इसकी जो एक्सप्लेनेशन है इसके टेक्स्ट का, वो हमने जो अर्लियर वीडियो पोस्ट की थी उस पर देखने को आपको मिलेगा। और इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं इसी लास्ट लेसन चैप्टर में एक FRANCO PRUSSIAN WAR के बारे में, ठीक है, यानी कि इसी का ये बैकग्राउंड है, इसी लेसन का, ये लास्ट लेसन का, तो उसके बारे में हम बात कर रहे हैं। तो FRANCO PRUSSIAN WAR 1870 से 1871 के मिडिल में हुआ था। अब देखिए इसमें क्या है, फ्रैंको मीन्स है फ्रांस यहाँ पे, पर्सियन मीन्स है पर्सिया से, यानी कि जो पर्सिया है ये जर्मनी का ही एक स्टेट है, ठीक है। जैसे हम इंडिया में रहते हैं और इंडिया में ही एक स्टेट, जैसे आप बात कर सकते हैं उत्तराखंड है, ठीक है, यूपी है, तो ऐसे ही जर्मनी का भी एक स्टेट क्या है, पर्सिया है। तो सेम जो पर्सिया है उन उसके और फ्रांस के बीच में एक वॉर होता है जो 1870 और 1871 के बीच में होता है। तो फ्रांस देखिए, अभी हम क्या देखते हैं, in present most powerful country, यानी कि जो फ्रांस है वो इस टाइम पे मोस्ट पावरफुल जो कंट्री है वो मानी जाती है। बट इससे पहले जब ये FRANCO PRUSSIAN WAR हुआ था उस टाइम पे जो फ्रांस का स्टेटस था, it was not powerful at that time, ये उस समय पे उतना ज्यादा पावरफुल कंट्री नहीं थी। अब देखिए जो फ्रांस की ओर से जो वॉर था उसे लीड कौन कर रहा था, नेपोलियन उसे लीड कर रहा था फ्रांस को, और पर्सिया को लीड कर रहा था बिस्मार्क। इस युद्ध में जो फ्रांस है it was defeated, यानी कि फ्रांस की हार हो जाती है, वो हार जाता है इस युद्ध में। और जो फ्रांस का कुछ हिस्सा है उस पे पर्सिया के द्वारा कब्जा कर लिया जाता है। अब हम एक छोटे से चार्ट के थ्रू इसे समझते हैं। अब देखिए इसमें जो फ्रांस है ये फ्रांस का, यहाँ से इतना जो आपको ये दिखाई दे रहा है एरिया, ये सब फ्रांस का एरिया है। और इससे बाहर का जो एरिया आपको दिखाई दे रहा है दूसरी साइड में, ये पूरा जर्मनी का है। और जर्मनी के ही अंडर ये वाला जो एरिया है ये है पर्सिया का, यानी कि जर्मनी का ही एक स्टेट है पर्सिया, तो ये एरिया पर्सिया का है। और ऑल ओवर ये पूरा क्या है, जर्मनी के अंदर ही आता है, जर्मनी कंट्री का है और ये फ्रांस कंट्री का है। जब इस युद्ध में जो फ्रांस है वो हार जाता है पर्सिया से, तो जो पर्सिया है वो उसके इतने, यानी कि फ्रांस के इतने एरिया में क्या कर लेता है, कब्जा कर लेता है।
और इस एरिया को वो टू पार्ट्स में डिवाइड कर देता है। ठीक है, कौन से टू पार्ट्स हैं? ये जो हमारा द लास्ट लेसन चैप्टर है उसमें इन टू पार्ट्स के बारे में बात हुई है। और वो टू पार्ट्स कौन से देखिए, एक है लॉरेन और दूसरा है एल्सेस। ठीक है, ये टू पार्ट्स के बारे में यहाँ पे बात हुई है। तो पर्सिया से नेम दे देता है लॉरेन का एंड एल्सेस का, मीन्स ये लॉरेन हो गया एंड सेकेंड पार्ट इसका एल्सेस। तो इस टाइप से इस एरिया पे, फ्रांस की इस एरिया पे जर्मनी का क्या हो जाता है, कब्जा हो जाता है। और जो द लास्ट लेसन हमारा चैप्टर है उस चैप्टर का नेम द लास्ट लेसन इसलिए है क्योंकि उस दिन जो स्कूल है वो फ्रांस का है, यानी कि इस एरिया में पहले वो फ्रांस की एरिया थी, तो वो फ्रा-, वो क्या है, फ्रेंच लैंग्वेज जानते हैं और वो फ्रेंच लैंग्वेज ही उनके स्कूल में पढ़ाई जाती है। बट उस दिन जब से पर्सिया ने उस पर कब्जा किया तो जर्मनी जो पर्सिया था वो ये चाहता था कि इस एरिया में, यानी कि जो उन्होंने यहाँ पे जो एरिया उन्होंने जीती है उस एरिया पे वो क्या करेंगे, अपना ही कल्चर और लैंग्वेज, यानी कि जर्मनी की जो लैंग्वेज है वो और कल्चर वो किस पे डोमिनेट करेंगे, फ्रांस के इस एरिया पे, यानी कि उन्हें जर्मन लैंग्वेज ही पढ़नी और बोलनी पड़ेगी। कहाँ, यानी कि स्कूल्स में उन्होंने ये बर्लिन से एक ऑर्डर निकाला कि अब लॉरेन एंड अल्सेस के जो स्कूल्स हैं उसमें जर्मन लैंग्वेज पढ़ाई जाएगी, ना कि फ्रेंच लैंग्वेज। ठीक है, क्योंकि अब ये फ्रांस का ये हिस्सा रहा नहीं था तो इसलिए उन्होंने मना कर दिया कि अब फ्रेंच लैंग्वेज वहां नहीं पढ़ाई जाएगी। तो इसीलिए इस चैप्टर में टू मेन कैरेक्टर हैं, एक है मिस्टर एम हैमल जो टीचर का रोल प्ले करते हैं एंड सेकेंड है लिटिल फ्रेंच जो यहाँ पे as a student role play कर रहा है। तो एम हैमल उन्हें बताते हैं कि ये उनका फ्रेंच लैंग्वेज का लास्ट लेसन है आज। ठीक है, तो इसी के बेस पे ये पूरा चैप्टर इसी बैकग्राउंड पे बेस्ड है। और अब देखिए ये क्या पर्सिया का क्या मतलब था कि वो यहाँ पे अपनी जो लैंग्वेज है और कल्चर है वो क्यों इस एरिया पे अप्लाई करना चाहता था, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि क्यों इन पे वो दूसरी लैंग्वेज थोप रहा था जबकि इनकी जो मदर टंग थी वो क्या थी, फ्रेंच थी। तो वो उनका रीजन ये था कि वो अपने कल्चर को, अपनी लैंग्वेज को डोमिनेट करना चाहते थे इस एरिया पे, यानी कि इस एरिया को डोमिनेट करना चाहते थे और इनको इसीलिए वो ऑर्डर देते हैं कि उनका कल्चर और लैंग्वेज कैसा होगा, एज अ जर्मनी, जर्मनी का जैसा होगा। अब देखिए ये तो बात थी जो FRANCO PRUSSIAN WAR था उसकी। अब FRANCO PRUSSIAN WAR जो है हमारा वो हमारे द लास्ट लेसन चैप्टर का बैकग्राउंड है, यानी कि FRANCO PRUSSIAN WAR जब हो जाता है उसका क्या इफेक्ट पड़ता है कॉमन पीपल पे, ठीक है, the impact of war on common people and the importance of language, इन दोनों ही, ये दोनों ही थीम है हमारे द लास्ट लेसन चैप्टर की। बट उसके बाद एक्चुअल में देखिए, अब देखिए जब वर्ल्ड वॉर टू होता है तो उसमें क्या होता है, जो एल्सेस और लॉरेन है ये पार्ट जो फ्रेंच ने, यानी कि जो फ्रांस है उसने अपना जो पार्ट यहाँ से खो दिया था FRANCO PRUSSIAN WAR में, वो फ्रांस वापस ले लेता है अपने इस पार्ट्स को।
ठीक है, और अब जो बात करते हैं हम पर्सिया की, जो पर्सिया था वो टू पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है। किन में, वो किसके पास चले जाते हैं? टू पार्ट्स कौन से थे? ईस्ट एंड वेस्ट पर्सिया। और ये दोनों ईस्ट और वेस्ट पर्सिया किसके बीच डिवाइड हो जाते हैं? पोलैंड एंड रसिया के बीच में ये दोनों पार्ट्स डिवाइड हो जाते हैं। तो प्रेजेंटली पर्सिया के नेम से अभी कोई ऐसी स्टेट या कोई ऐसी जगह नहीं है, बट ये दोनों east and west Persia, Poland and Russia के बीच में इनका डिवीजन हो गया है। तो ये था हमारा बैकग्राउंड लास्ट लेसन जो हमारा चैप्टर है उसका, जिसमें जो बैकग्राउंड था वो क्या था? FRANCO PRUSSIAN WAR. Hope so कि आपको सभी को समझ में आ गया है, क्योंकि ये जब समझ में आएगा तभी आप द लास्ट लेसन जो चैप्टर है उसका एक्सप्लेनेशन जो हमने बताया था वो आपको इजीली समझ में आ जाएगा, क्योंकि उसमें क्या हो रहा है, किस वजह से हो रहा है, उसे समझने के लिए FRANCO PRUSSIAN WAR के बारे में जानना बहुत जरूरी है। Thank you.